हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे हो गए। आज डे सेवेंटी सेवन हमारे चैलेंज का, और सबने थंबनेल से देख लिया होगा आज हम दो कार्स की कंपैरिजन करने वाले हैं। एक हमारी जीप से आने वाली कंपास की एंड सेकंड सिट्रोइन की सी फाइव एयर क्रॉस। तो सबको पता है जीप एक अमेरिकन कंपनी है और सिट्रोइन हमारी फ्रेंच कंपनी है। तो ये दोनों कार्स हमारी लाइक एक प्रीमियम एसयूवी में आती है, दोनों लग्जीरियस एसयूवी में आती है। तो हम कंपैरिजन करेंगे इनका थ्रू इमेजेस और हर एक चीज़ कंसिडर करेंगे, प्राइसेस, इनकी बिल्ड क्वालिटी, इनकी लाइक शेप, लुक्स वगैरह, इनकी रीसेल वैल्यू तक। तो वीडियो को एंड तक देखना और हम एक कंक्लूजन पे आएँगे कि दोनों में से बेटर कौन सी है, वैल्यू फॉर मनी और ऑन रोड भी ज़्यादा कौन सी है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट होने से पहले वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस स्टार्ट करेंगे हम फ्रंट प्रोफाइल से। कुछ इस तरह की JEEP COMPASS की आपको फ्रंट प्रोफाइल मिल जाती है। काफ़ी लग्जीरियस लुक देती है आपको, थोड़ी प्रीमियम लुक देती है, स्पोर्टी भी देती है आपको। और सिट्रोइन की कुछ इस तरह की आती है हमारी फ्रंट प्रोफाइल। ये थोड़ी लाइक मॉडर्न टाइप में एंड JEEP COMPASS की आपको थोड़ी रॉ, थोड़ी लाइक रफ एंड टफ वाली लुक देगी फ्रंट प्रोफाइल। कंपास में कुछ इस तरह की आपको हेडलाइट्स और डीआरएल देखने को मिलेंगे। और हमारी Citroen C5 Aircross में कुछ इस तरह के डीआरएल, ये भी काफ़ी अच्छे स्लीक से डीआरएल है इनके। फिर ये आपकी JEEP COMPASS की बैक प्रोफाइल, ये बहुत ज़्यादा स्पोर्टी लुक देती है आपको एंड इसकी भी आपको काफ़ी अच्छी लुक देती है। ये थोड़ी आपको प्रीमियम लुक देगी। ये है जो आपको अलॉयज़ मिलेंगे JEEP COMPASS में, बहुत ज़्यादा स्टाइलिश है alloys. And Citroen C5 Aircross के अलॉयज़ आपको फिर थोड़े कॉमन लग सकते हैं। हम इंटीरियर की बात करें तो JEEP COMPASS में आपको कुछ इस तरह का प्रीमियम इंटीरियर मिलेगा और आपको सिट्रोइन में कुछ इस तरह का इंटीरियर मिलेगा। पर्सनली मुझे JEEP COMPASS का इंटीरियर इससे बेटर लगा है। फिर गाइस मेन चीज़ प्राइस, जो कि JEEP COMPASS आपको दोनों ऑप्शंस देते हैं, डीजल प्लस पेट्रोल। डीजल की स्टार्टिंग आपकी 25.13 लैक्स ऑन रोड से स्टार्ट होती है और 36.81 लैक्स तक जाती है। एंड इसका like most top selling variant इसका एस आता है डीजल में, जो आपको ऑन रोड 32.35 लाख कॉस्ट करता है। एंड अगर हम पेट्रोल की बात करें तो 22.25 लाख से स्टार्टिंग होती है और 32.38 लाख तक जाती है। इसका most top selling variant 1.4 DCT है, जिसमें लाइक टर्बो इंजन मिलता है आपको 1380 सीसी समथिंग का, जो कि आपको ऑन रोड 30 लाख कॉस्ट करता है। फिर मेन चीज़ जिसकी वजह से आपको C5 Aircross on road बहुत कम दिखती है वो है इसका प्राइस, जो कि 43.51 लाख ऑन रोड कॉस्ट करता है। और इसमें सिर्फ एक ही वेरिएंट आता है डीजल का, पेट्रोल आता ही नहीं है इसमें। एंड डीजल में भी आपको सिर्फ एक ही वेरिएंट मिलता है जो कि 43.51 lakhs on road cost करता है आपको।
कुछ की स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो जीप में आपको जैसे डीजल इंजन की बात हो रही है तो 1956 सीसी का इंजन मिलता है, फोर सिलेंडर्स इन लाइन जो कि आपको 167 की बीएचपी प्रोवाइड करता है और 350 एनएम का टॉर्क एंड इसकी फ्यूल कैपेसिटी 60 लीटर्स की आती है और सबको पता है एक बॉडी टाइप एसयूवी क्योंकि ये प्रीमियम एसयूवी में आती है। और वहीं अगर हम सी फाइव की बात कर ले तो सेम आपको one double nine seven C C का इंजन मिलता है जो कि 174 की बी एच पी प्रोड्यूस करता है एंड 400 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। तो इसका टॉर्क कंपास से 50 ज़्यादा है और बी एच पी भी कुछ 8 से 9 ज़्यादा है, बट फ्यूल कैपेसिटी इसकी कंपास से कम है। वहीं अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो आपको 4.4 मीटर की लेंथ मिलती है कंपास में, 1.8 की विड्थ मिलती है, 1.6 की हाइट मिलती है और व्हील बेस 2636 mm का मिलता है। कर्ब वेट आपको 1530 केजीज़ का मिलेगा और एयर क्रॉस में आपको 4.5 mm की लेंथ मिलेगी, एक मीटर ज़्यादा कंपास से, 1.7 mm की हाइट मिलेगी ऑलमोस्ट एक मीटर ज़्यादा उससे, 2.7 mm का व्हील बेस मिलेगा और कर्ब वेट आपको 1685 केजीज़ का मिलेगा। तो मतलब ओवरऑल डायमेंशंस की बात करें तो C5 Aircross थोड़ी बहुत बेटर है हमारी JEEP COMPASS से। बट फिर गाइस वही क्वेश्चन मेन कि इन दोनों में से चूज़ कौन सी करें, तो like overall value for money, resale सब चीज़ देखते हुए मैं आपको JEEP COMPASS ही प्रेफर करूँगा because prices का काफ़ी डिफरेंस है। इसका जो मॉडल आपको C5 Aircross का मिलेगा वो आपको 43 प्लस मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया। डीजल की बात करो एंड सेम डीजल में आपको JEEP COMPASS का 32.35 लाख में मिल जाएगा, तो 10 लाख से भी ज़्यादा का डिफरेंस है। और जो आपको डिफरेंस मिलेगा वो कुछ थोड़ा बहुत डायमेंशंस का मिलेगा या फिर थोड़े बहुत फीचर्स का मिलेगा। बाकी फीचर्स आपकी JEEP COMPASS में भी फुली लोडेड है because काफ़ी प्रीमियम एसयूवी में आती है वो। और रीसेल भी अगर देखा जाए तो जीप की अभी बेटर है सिट्रोइन से, क्योंकि सिट्रोइन के इतने ज़्यादा शोरूम्स ही भी नहीं है अभी दिल्ली में या फिर इंडिया की हम बात करें, क्योंकि जस्ट नई नई ऑपरेट करना स्टार्ट करा है उन्होंने और JEEP COMPASS उससे ज़्यादा पुरानी है। तो इन दोनों में से बेटर ऑप्शंस चूज़ करने के लिए एक प्रीमियम एसयूवी जो आपको थोड़ी बजट फ्रेंडली भी हो तो वो JEEP COMPASS ही रहेगी आपकी। एंड वेरिएंट्स भी आपको एक काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देते हैं, पेट्रोल में भी डीजल में भी, बट आपको सिट्रोइन में सिर्फ डीजल का एक ही मॉडल मिलेगा। फिर प्लस आपकी सर्विस कॉस्ट भी JEEP COMPASS में थोड़ी कम होएगी अगर हम कंपेयर करें Citroen C5 Aircross से, तो दोनों में से बेटर ऑप्शन चूज़ अगर करना पड़े तो JEEP COMPASS पे जाना। बाकी किसी को लुक्स ज़्यादा बेटर लग रहे और लाइक प्राइस का इशू ना हो तो वो सिट्रोइन में ज़रूर जा सकता है, बट अच्छे वेरिएंट में भी 10 लाख प्लस आपको डिफरेंस पे करना पड़ेगा C5 Aircross में। बाकी यही था हमारा ओवरऑल कंपैरिजन जो हमने कंक्लूजन निकालना था। I hope सबको अच्छी लगी होगी वीडियो। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं कल किसी नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, सिया।